हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम BA2nd year Library science के अंतर्गत जो डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम पढ़ रहे थे उसके बारे में चर्चा करेंगे। और इस वीडियो में हम डेटाबेस के जो कंपोनेंट होते हैं, जो बेसिक कंपोनेंट्स होते हैं, घटक होते हैं, उनके ऊपर चर्चा करेंगे। पिछले वीडियो में हमने आ, किस प्रकार से डाटा एंट्री किए जाते हैं और डाटा कितने प्रकार के होते हैं, कैसे टेबुलेशन होता है उनका, फील्ड रिकॉर्ड्स, फाइल्स के बारे में हमने चर्चा की थी। इस वीडियो में हम जो डाटाबेसिस तैयार होता है उस डेटा बेसिस में उसके घटक क्या-क्या है, कौन-कौन जो मशीनें या जो मानव उसमें उपयोग करते हैं और क्या-क्या प्रक्रियाएँ उसके अंतर्गत होती है, उसके अंदर क्या-क्या प्रक्रियाएँ होती है, उसके ऊपर हम चर्चा करेंगे। डेटाबेस के जो मुख्यतः चार अवयव होते हैं, जैसे हार्डवेयर होता है, सॉफ्टवेयर होता है और डेटा होता है और मानव यानी सिस्टम एनालिस्ट। चार इसके अवयव होते हैं। चारों अवयवों के आपस में सहयोग से डेटाबेस तैयार होता है। उपयोक्ता की आवश्यकताओं को समझकर, जो भी किसी भी संस्थान या जो यूजर्स की आवश्यकता है, उन आवश्यकताओं को समझकर उनके संबंधित जो डेटाबेसेस तैयार किया जाता है और जो करने वाला होता है उसको हम सिस्टम एनालिस्ट कहते हैं और वो एक डाटाबेस संरचना तैयार करता है और उसे एक विशेष रूप से लिखा जाता है। डेटाबेस मैनेजमेंट के जो कंपोनेंट हैं चार, उनके ऊपर हम बात करते हैं, उनको एक हम ड्राफ्ट के रूप में देखेंगे। जैसे एनालिस्ट और यूजर। एनालिस्ट जो कि डेटाबेसेस को तैयार करता है यूजर्स की आवश्यकता के अनुसार, वो एप्लीकेशन जो प्रोग्राम्स होते हैं सॉफ्टवेयर के अंतर अंतर्गत, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के अंतर्गत वो डाटा को एंट्री किया जाता है। डाटा एंट्री करने के बाद में वो डाटा डाटा बेस, डाटा डिक्शनरी और डाटा डायरेक्टरी में जाते हैं। डाटा डायरेक्टरी के द्वारा उन डाटाओं को पर्टिकुलर उस टेबल या उस फाइल में जा, जाते हैं जहां पर उनको भेजा जाता है। और डिक्शनरी का उपयोग, डायरेक्टरी और डिक्शनरी वैसे एक ही होती है, तो जो हमने पहले बात की थी पिछले वीडियो में कि मेटा डाटा, मेटा डेटा उस एनालिसिस को, उस डाटा को जहां उसको भेजना है वहां पर भेजता है और वो इस डाटा डिक्शनरी के द्वारा तैयार किया जाता है। और एक जो टेबल होती है उसकी, उस टेबल जिसे हम इंडेक्स बोलते हैं या टेबल बोलते हैं, उसके द्वारा पर्टिकुलर स्थान पर एनालिस्ट के द्वारा वो डेटा भेजा जाता है।
यूज़र होता है, यूज़र भी वापस एप्लीकेशन प्रोग्राम के थ्रू उस डाटा को एक्सेस करता है, चाहे तो वो फिर उसको प्रिंटर के थ्रू प्रिंट कर सकता है, उसको देखना होता है तो देख लेता है। तो एनालिस्ट जो होता है वो एप्लीकेशन प्रोग्राम के थ्रू कंप्यूटर में डाटाबेस में डेटा तैयार करता है और डाटाबेसेस तैयार करता है। आ, किसके थ्रू, किस माध्यम से? मेटा डेटा यानी डेटा डिक्शनरी और डायरेक्टरी के द्वारा, ठीक है। और वो डाटा जो स्टोर होता है वो किसी हार्ड डिस्क में या फिर किसी भी डिवाइस में, जो मेमोरी बोलते हैं जिसको, उसमें हम उसमें वो डाटा बेसिस सेव होता है और उस डाटाबेसिस को वापस यूज़र्स के द्वारा उसी एप्लीकेशन एप्लीकेशन प्रोग्राम यानी जो आ, हम जैसे माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस की बात करें, माई एस क्यू एल, जो भी हम एप्लीकेशन यूज़ करते हैं कंप्यूटर में, उस एप्लीकेशन प्रोग्राम के द्वारा यूज़र्स के द्वारा उसको वापस रिट्राइव या पुनर्प्राप्त या उसका उपयोग किया जाता है। चाहे तो वो प्रिंट लेना चाहे तो प्रिंट ले सकता है, उसमें कोई रिजल्ट्स देखना चाहे तो रिजल्ट्स देख सकता है। तो इस प्रकार से जो चार कंपोनेंट होते हैं जिसमें एनालिस्ट, एप्लीकेशन प्रोग्राम, डाटाबेसिस जिसके अंतर्गत मेटा डेटा आता है यानी डिक्शनरी और डायरेक्टरी आती है, और यूज़र। तो ये और इनको जो संग्रहित किया जाता है वो उसका हार्डवेयर। तो एप्लीकेशन प्रोग्राम सॉफ्टवेयर हो गया, एनालिस्ट और यूज़र्स है वो मानव हो गया, और जो हार्डवेयर है वो जहाँ पर हम डाटाबेस को संग्रहित करते हैं, सेव करते हैं। तो ये चार कंपोनेंट मुख्यतः हो गए। डाटाबेस के जो कार्य होते हैं वो तीन प्रणालियों में, उप प्रणालियों में बांटे जाते हैं। ये जो इसके जो कार्य होते हैं, जो पूरा जो प्रोसेस होता है मानव से लेकर वापस एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर और वापस मानव तक, तो ये जो चार प्रक्रियाएँ होती है उनको हम तीन वापस सब सिस्टम में बांटते हैं, जिसे हम design tools and sub system बोलते हैं पहली, दूसरी है रन टाइम सब सिस्टम, और पहली है डिज़ाइन टूल सब सिस्टम, दूसरी है रन टाइम सब सिस्टम, और तीसरी है D B M S engine, database management system engine. तो ये तीनों जो प्रक्रियाएँ होती है वो कैसे जो सिस्टम होता है, जो डाटाबेसिस होता है, उसमें जो डाटा को मैनिपुलेट करती है, डाटा को संग्रहित करती है, डाटा को पब्लिश करती है, जो ये तीन प्रणालियों के अंतर्गत होता है। तो अब हम इनकी एक एक करके बात करेंगे। इस ड्राफ्ट को देखेंगे हम, चित्र को, जिसमें कैसे कैसे इसके जो घटक है वो उपयोग में आते हैं। सबसे पहला होता है डिज़ाइन टूल्स सब सिस्टम, जो ऊपर लिखा हुआ है डिज़ाइन टूल्स, जिसमें table creation, form creation, query creation, report creation और प्रोसीजरियल लैंग्वेज और कंपाइलर। यानी इस उप प्रणाली में उपकरणों का ये जो होते हैं इनका संग्रह होता है, जो डेटाबेस के डिज़ाइन, निर्माण और अनुप्रयोग में मदद करता है। डेटाबेस का डिज़ाइन करना, उनको क्रिएट यानी निर्माण करना और उनको एप्लीकेबल बनाना, अनुप्रयोग करना, ये तीनों काम ये करते हैं। इन उपकरण उपकरणों का कार्य तालिकाओं, प्रारूपों और जो क्वेरीज होती है और रिपोर्ट का निर्माण करना होता है। जैसे टेबल बनाना, टेबल क्रिएशन, फॉर्म या किस रूप में हम बना रहे हैं वो फॉर्म क्रिएशन, क्वेरी मतलब पूछताछ जब होगी उस डाटाबेस के बारे में, उसके लिए किस किस प्रकार से क्वेरी हो सकती है वो, उस डाटाबेसिस की रिपोर्ट तैयार करना, प्रोसीजरियल लैंग्वेज किस लैंग्वेज में उसका उपयोग किया जा रहा है, और कंपाइलर किस प्रकार उस डाटा का ट्रांसलेशन होगा, इंटरप्रिटेशन होगा, डाटा को किस प्रकार ट्रांसलेट किया जाएगा। तो ये डिज़ाइन टूल सब सिस्टम हो गया, जो कि एक उप प्रणाली है डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम की। दूसरी जो है रन टाइम सब सिस्टम, जो कि हम नीचे देख रहे हैं। रन टाइम सब सिस्टम के अंतर्गत, जिसको हम इंजन बोल सकते हैं, डाटाबेस का engine, form processor, query processor, report writes, procedural language and run time. जो हम डिज़ाइन टूल की जो प्रक्रियाएँ हैं, वो प्रक्रियाओं को प्रोसेस करने के जो तरीके होते हैं वो रन टाइम के अंतर्गत आते हैं। ये सभी जो प्रक्रियाएँ होती है वो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के थ्रू होती है, रन टाइम की जो प्रक्रियाएँ होती है। अब हम इसमें ज़्यादा इंटरनली नहीं जाएँगे, हम बेसिक बातों के ऊपर ही चर्चा कर रहे हैं। तो डिज़ाइन टूल्स वो होते हैं जो डिज़ाइन किए जाते हैं, और रन टाइम मतलब उन डिज़ाइन टूल्स जो हमने डिज़ाइन किए हैं उनको प्रोसेस करने की प्रक्रिया। तो उनको प्रोसेस करने की प्रक्रिया जो होती है वो प्रक्रिया एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के द्वारा होती है, जैसे माई S Q L, fox pro और भी जो जितने भी डेटाबेसेस जो सॉफ्टवेयर आते हैं वो सभी, तो वो उनको प्रोसेस प्रक्रिया करते हैं, जिसे हम रन टाइम बोलते हैं। तो ये इसकी दूसरी प्रक्रिया हो गई। तीसरा है database engine, database management engine, जिसको हम पूरा प्रोसेस बोलते हैं, पूरी प्रक्रिया होती है। डेटाबेस मैनेजमेंट जो सिस्टम का जो इंजन होता है, इसके अंतर्गत यह इंजन टूल सब सिस्टम और रन टाइम सब सिस्टम और डेटा के बीच में मध्यस्थता का कार्य करता है। यह अन्य दो घटक से अनुरोध प्राप्त करता है, उन अनुरोधों को कमांड में रूपांतरित करके ऑपरेटिंग सिस्टम में भेजता है। D B M S engine के द्वारा जैसे अन्य कार्य भी किए जाते हैं।
ट्रांजैक्शंस मैनेजमेंट, लॉकिंग और बैकअप और रिकवरी भी इसमें शामिल होता है। अब ये जो पूरा जो इंजन होता है डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम इंजन, ये जो ये जो तीनों प्रक्रियाएँ होती है, जो सब सिस्टम है, रन टाइम है और डेटा, इन तीनों के बीच में मध्यस्थता स्थापित करता है और ये चीज़ें जो जो भी अनुरोध प्राप्त होते हैं उन प्राप्त अनुरोध को कमांड्स में रूपांतरित करके ऑपरेटिंग सिस्टम में भेजता है। तो ये जो एक इंजन के रूप में काम करता है, इन तीनों प्रक्रियाओं को साथ में संयोजित करके उनको प्रोसेस करता है और जो क्वायरी होती है, जो यूज़र्स के द्वारा जो क्वायरी होती है उस क्वायरी को रिजल्ट्स के रूप में बदलने के लिए ये कार्य करता है और उसका जो रिजल्ट्स है ये ऑपरेटिंग सिस्टम के पास में भेजता है, जिस जो कि हमारी पोर्टल पर या फिर हमारे जो मॉनिटर है, एलईडी है, उसके ऊपर हमें प्रदर्शित होते हैं। तो पूरे तीनों प्रकार के जो सिस्टम्स हैं, सभी सिस्टम्स में आपस में सामंजस्य स्थापित करके यूज़र्स की आवश्यकता के अनुसार जो उसकी क्वेरी होती है उसका रिजल्ट स्क्रीन पर प्रदर्शित करने का काम डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम इंजन के द्वारा किया जाता है। इसके अलावा यह डाटाबेस में बैकअप प्रक्रिया, ट्रांजैक्शन मैनेजमेंट और कोई रिकवरी करनी हो, डाटा करप्ट होने पर नए डाटा को उसके द्वारा रिप्लेस करना, ये सभी कार्य इसके द्वारा किए जाते हैं। जैसे हम डाटा रिकवरी या फिर बैकअप की बात करते हैं तो हम बहुत सारे सॉफ्टवेयर होते हैं हम मोबाइल में जो यूज़ करते हैं, उनमें भी समय समय पर वो सॉफ्टवेयर बैकअप मांगते हैं। तो वो बैकअप किसके द्वारा मांगा जाता है? वो डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम इंजन के द्वारा बैकअप मांगा जाता है। और बैकअप इसलिए मांगा जाता है कि उसमें कोई डाटा, नए डाटा जोड़ने हैं, कोई नई स्कीम आई या फिर नया कोई टेक्निकली कोई उसमें प्रोसीजर करना है वो किया जाता है, नया डाटा एंट्री किया जाता है, ख़राब डाटा को आउट किया जाता है, डाटा डुप्लीकेसी को क्लियर किया जाता है, नई कोई टेक्नोलॉजी आई है तो उसको उस सॉफ्टवेयर में एंट्री करने के लिए उस पर समय समय पर बैकअप मांगा जा, जाता है, जो कि हम अपने कभी मोबाइल में भी देखते हैं, कंप्यूटर में भी देखते हैं या फिर इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स आते हैं उनमें भी हम देखते हैं। और ये ऑनलाइन भी बैकअप हो सकता है और ऑफलाइन भी बैकअप हो सकता है। तो ये सभी जो प्रक्रियाएँ हैं ये सभी डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम जो होता है उसके अंतर्गत होती है।